मुतफर्रिक जुम्रों को फेले माजी में तब्दील करके लिखना मिसाल आज का दिन बहुत रौशन है कल का दिन बहुत रौशन था अचानक जल्दले से दुनिया खौफजदा हो जाती है अच्छे इंसानों की सब तारीफ करते हैं बावची खाने में समों से तले जा रहे हैं बावची खाने में समों से तले गए थे बस जबानी करने पर हमें थपड पड़ते हैं बस जबानी करने पर हमें थपड मारे गए थे बिस्तर पर लेटते ही मेरी आँख लग जाएगी बिस्तर पर लेटते ही मेरी आँख लग गई थी बुरे काम का अंजाम बुरा ही होता है बुरे काम कांजाम बुरा ही होना था पिछले चंद साल से मौसम बदल रहा है पिछले चंद सालों में मौसम बदल गया था फलों और दूर के इस्तिमाल से चहरे का रंग निखर जाएगा फलों और दूर के इस्तिमाल से चहरे का रंग निखर गया था तीन घंटे के बाद भी गोश्ट करने का नाम नहीं ले रहा है तीन घंटे के बाद भी गोश्ट करने का नाम नहीं ले रहा था जब हम गाओं पहुँचेंगे तो सुबह हो चुकी होगी जब हम गाओं पहुँचे तो सुबह हो गई थी جلد باदی का scholars جلد باदی का ANDREW काम खराप कर दिया था जंद में हमारी तोपें आख बरसाएंगी जंद में हमारी तोपों ने आख बरसाई थी चीन तेमाम हालार्स कर पाकिस्तान का साथ देता रहा है चीन ने तमाम हालार्स का साथ दिया था खालिद मुझसे यही कहता है कि मुझे उसका साथ देना चाहिए था खालिदा की शक्रल उसकी वालदा से मिल रही थी दर्दी मेरे कपड़े तंग सी देता है दर्दी ने मेरे कपड़े तंग सी दिये थे दिन रात की महनत राशिद को कामियाब कर देगी दिन रात की महनत ने राशिद को कामियाब कर दिया था दुन्या में इंकलाब तन्वार से नहीं प्यार से आया है दुनिया में इनकिलाब तर्वा से नहीं प्यास से आया था सूरज की तेज रोशनी आँखों को अंधा कर देगी सूरज की तेज रोशनी ने आँखों को अंधा कर दिया था सूरज मगरी में गरूब हो चुका था सूरज मगरी में गरूब हो गया था शेम्पू के ज्यादा इस्तिमाल से बाल खराब हो जाते हैं अब्दु सत्तार एदी अजीम रजाकार हैं अब्दु सत्तार एदी अजीम रजाकार थे अजीम कवमें अपने केदार और तकलिकी खुवियों से पहचानी जाएंगी अजीम कवमें अपने केदार और तकलिकी खुवियों से पहचानी जाती थी कुली सर पर भारी सामान उठा लेगा कुली ने सर पर भारी सामान उठा लिया था गाड़ी के इंजन से जलने की बू आ रही है गाड़ी के इंजन से जलने की बू आ रही थी मेरे दादा बड़े खुश अखलाग है मेरे दादा बहुत खुश अखलाग थे मैं स्कूल में किर्किट खेलूंगा मैंने स्कूल में किर्किट खेली थी मैं आला तालिम के लिए यॉरप जाओंगा मैं आला तालिम के लिए यॉरप गया था मैं चलते चलते ठक गया हूँ मैं चलते चलते ठक गया था नौजवान तबका योरप जाना पसंद करता है, नौजवान तबके को योरप जाना पसंद था